हेलो स्टूडेंट्स, मैं गोविंद कुमार आप सबका एक बार फिर से अपने चैनल पर हार्दिक स्वागत करता हूं। आज की इस क्लास में हम कक्षा नौ विज्ञान विषय के अध्याय पंद्रह के अभ्यास प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। हमने इसके पाठ के भीतर दिए गए प्रश्नों को अच्छे से सॉल्व कर लिया है, तो अगर आपने वो क्लास नहीं देखी है तो उसकी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, वहां जाकर आप उस क्लास को भी देख सकते हैं। तो चलिए हम अभ्यास प्रश्नों को सॉल्व करना शुरू करते हैं। देखें, पहला प्रश्न लिखा गया है, फसल उत्पादन की एक विधि का वर्णन करो जिससे अधिक पैदावार प्राप्त हो सके। यानी हमें फसल उत्पादन की एक विधि का वर्णन करना है जिससे अधिक पैदावार प्राप्त हो। तो मिश्रित फसल या अंतरा फसलीकरण, इन दोनों में दो या दो से अधिक फसलों को एक साथ एक ही खेत में निर्दिष्ट पैटर्न पर उगाकर हम कम समय में अधिक पैदावार प्राप्त कर सकते हैं। यानी या तो हम मिश्रित फसल करें या फिर अंतरा फसलीकरण, ठीक है। इन दोनों प्रक्रियाओं के जरिए हम क्या कर सकते हैं, एक साथ खेत में एक से अधिक फसलों को उगाकर क्या कर सकते हैं, कम समय में अधिक पैदावार प्राप्त कर सकते हैं। इसके अलावा खेत में संकरण विधि द्वारा प्राप्त ऐच्छिक गुणों की फसलों के प्रयोग से भी हम अधिक पैदावार प्राप्त कर सकते हैं। यानी संकरण विधि से हम ऐसी फसल तैयार करें या ऐसे बीजों को तैयार करें जिसमें दो या दो से अधिक फसलों के गुण क्या हो, मौजूद हो, और इस प्रकार हम संकरण विधि की मदद से हम बहुत ही अच्छी किस्म के बीजों को तैयार करके भी अच्छी फसल का उत्पादन कर सकते हैं। अगला प्रश्न है, खेतों में खाद तथा उर्वरक का उपयोग क्यों करते हैं? इसका हमें कारण बताना है कि खाद का उपयोग क्यों करते हैं और उर्वरक का उपयोग क्यों करते हैं। तो लगातार फसलों के उत्पादन से खेती की, खेतों की जो उपजाऊ शक्ति है, यानी खेतों के अंदर जो मिट्टी की उपजाऊपन है, मिट्टी का उपजाऊपन धीरे धीरे कम होता जाता है। इसमें क्या होती है, पोषक तत्वों की कमी हो जाती है और जिसके कारण धीरे धीरे उत्पादन क्या होता है, घटने लगता है। ठीक है, इस वजह से हम क्या करते हैं, खाद और उर्वरक मिलाते हैं। अब खाद का क्या फायदा है, तो खाद का उपयोग मिट्टी की उपजाऊ शक्ति को बढ़ाने और पौधों को पोषक तत्व उपलब्ध कराने के लिए किया जाता है। वही हम उर्वरक की बात करें तो उर्वरक का उपयोग पौधों को आवश्यक पोषक तत्व उपलब्ध कराने हेतु और उत्पादन में वृद्धि के लिए किया जाता है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न, अंतराफसलीकरण तथा फसल चक्र के क्या लाभ है, उन लाभों को हमें बताना है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं अंतराफसलीकरण की, कि ये होता क्या है। तो अंतराफसलीकरण में दो या दो से अधिक फसलों को एक साथ एक ही खेत में एक निर्दिष्ट पैटर्न पर उगाते हैं। इसमें फसल का चुनाव इस प्रकार किया जाता है जिससे पोषक तत्वों का अधिकतम उपयोग होता हो। ठीक है, यानी अंतराफसलीकरण क्या है, जिसमें दो या दो से अधिक फसलों को एक उचित पैटर्न पर खेतों में उगाया जाता है, जिससे क्या हो, खेत में उपस्थित जो पोषक तत्व है, जो मृदा में मौजूद है, उन पोषक तत्वों का अधिक से अधिक उपयोग हो सके।
अब इसके लाभ क्या है? तो अंतरा फसलीकरण के लाभ, पहला बिंदु है, इस विधि में पीड़क व रोगों को एक प्रकार की फसल के सभी पौधों में फैलने से रोका जा सकता है। ठीक है, दूसरा, दोनों फसलों से अच्छा उत्पादन प्राप्त किया जा सकता है। तीसरा, यदि किसी कारण से एक फसल नष्ट हो जाती है तो दूसरी फसल से नुकसान को कम किया जा सकता है। तो ये अंतरा फसलीकरण के लाभ थे। अगला, फसल चक्र विधि में खेत में क्रमवार पहले से तय कार्यक्रम से अनुसार विभिन्न फसलों को उगाते हैं। ठीक है, यानी खेत में एक पैटर्न को फॉलो किया जाता है, इस वजह से जो सभी फसलें हैं वो एक निश्चित जगह पर ही एक निश्चित पैटर्न के साथ उगती है, तो उनकी साफ सफाई, निराई गुड़ाई उसमें भी क्या होती है, हमें आसानी होती है। अगला बिंदु है फसल चक्र के लाभ। इससे क्या लाभ है? तो इससे मिट्टी की उपजाऊ शक्ति और फसल का उत्पादन बढ़ता है। ठीक है, अगर आप एक ही तरह की फसल बोते जाओगे तो धीरे धीरे उस मिट उस फसल के लिए जितने भी पोषक तत्व होंगे वो तो ग्रहण कर लिए जाएंगे और उन पोषक तत्वों की उस मृदा में क्या होगी, कमी हो जाएगी। लेकिन अगर हम फसल चक्र बदलते रहेंगे बार बार तो इससे क्या होगा, मिट्टी की उपजाऊ शक्ति और फसल का उत्पादन दोनों ही क्या होंगे, बढ़ेंगे। कम उर्वरकों की आवश्यकता होती है और खरपतवार नियंत्रण में भी सहायता होती है। यानी हम अलग अलग फसल उत्पादन करेंगे तो विभिन्न फसलें क्या करेगी, मृदा में अलग अलग पोषक तत्वों को उत्पन्न करने का कार्य करती है, तो इससे हमें बार बार अलग अलग उर्वरक डालने की जरूरत नहीं पड़ेगी और उनका जो खरपतवार है उस खरपतवार नियंत्रण में भी हमें मदद मिलेगी। फिर यदि फसल चक्र उचित ढंग से अपनाया जाए तो एक वर्ष में दो अथवा तीन फसलों से अच्छा उत्पादन किया जा सकता है। ठीक है, यानी अगर हम एक वर्ष में एक फसल की जगह दो अथवा तीन से फसल उत्पादन करें, ठीक है, दो अथवा तीन फसलों का उत्पादन करें तो हम अच्छी खासी कमाई भी कर सकते हैं और साथ ही अच्छा उत्पादन भी कर सकते हैं। अगला प्रश्न है, आनुवंशिक फेरबदल क्या है, कृषि प्रणालियों में ये कैसे उपयोगी है? प्रश्न क्या है, आनुवंशिक फेरबदल क्या है और कृषि प्रणालियों में ये कैसे उपयोगी है? तो सबसे पहले हम बात करते हैं आनुवंशिक फेरबदल की। तो आनुवंशिक फेरबदल का अर्थ है ऐच्छिक गुणों को एक किस्म से दूसरे किस्म में डालकर एक संकर किस्म बनाना, जिससे उनकी गुणवत्ता, उत्पादन क्षमता एवं प्रतिरोधक क्षमता बढ़ जाए। मतलब दो या दो से अधिक अलग अलग फसलों की जो किस्में हैं उनका आपस में संकरण कराया जाए ताकि उन अलग अलग फसलों के अच्छे गुणों को किसी एक फसल में समाहित किया जा सके। ठीक है, और इससे ये हमारे लिए उपयोगी क्यों है, तो इसके फायदे क्या है, देखो, इससे ऐसी किस्में बनाई जा सकती है जो विषम जलवायु, कम पानी अथवा उच्च लवणीय मिट्टी में भी उग सके। अगला बिंदु, इससे फसल की उत्पादकता और गुणवत्ता दोनों ही बढ़ जाती है। तीसरा, जैविक और अजैविक प्रतिरोधकता में भी बहुत सुधार आता है और परिपक्वन काल में भी परिवर्तन, यानी फसल को उगाने से लेकर कटाई तक कम से कम समय लगता है। तो ये क्या है, ये आनुवंशिक फेरबदल या संकरण के फायदे हैं।
अगला क्वेश्चन है, भंडार गृहों में अनाज की हानि कैसे होती है? तो भंडार गृहों में अनाज की हानि के दो कारक है। पहला जैविक कारक, जैसे अलग अलग तरह के कीट मकोड़े, कुतंक, कवक, सिचंडी और जीवाणु, ये भी क्या करते हैं, भंडार जो भंडार गृह होते हैं उन भंडार गृह में अनाज को हानि पहुंचाने का कार्य करते हैं। ठीक उसी तरह अजैविक कारक की बात करें तो जैसे भंडारण के स्थान पर नमी की उपस्थिति और ताप की कमी या फिर हवा का उचित परिवहन ना हो रहा हो उसमें, ठीक है, तो ऐसी स्थिति में भी क्या होता है, अनाज का भंडारण खराब हो जाता है, यानी वो अनाज के भंडारण को क्या करते हैं, नुकसान पहुंचाते हैं। जैसे अगर मैं एक उदाहरण की बात करूं, जैसे प्याज, अगर आप प्याज को ऐसी जगह भंडार करोगे जिसमें हवा का आवागमन नहीं है, बिल्कुल बंद है, तो ऐसी स्थिति में प्याज क्या हो जाएगा, जल्दी से खराब हो जाएगा। तो प्याज के भंडारण के लिए हमें ऐसे एक भंडार घर की जरूरत पड़ेगी जिसमें पूर्ण रूप से वो कैसा हो, वातानुकूलित हो, उसमें पर्याप्त मात्रा में हवा आती जाती हो। तो इस प्रकार जैविक और अजैविक कारक दोनों ही फसलों के भंडारण को प्रभावित कर सकते हैं। ये उत्कारक क्या करते हैं, उत्पाद की गुणवत्ता को खराब कर देते हैं, वजन कम कर देते हैं तथा अंकुरण करने की क्षमता को कम कर देते हैं। इसके अलावा ये उत्पाद को भी बदरंग कर देते हैं, जिससे बाजार में उत्पाद की कीमत भी क्या हो जाती है, कम हो जाती है। अगला क्वेश्चन है, किसानों के लिए पशुपालन प्रणालियां कैसे लाभदायक है? तो पशुपालन प्रणालियां किसानों के लिए निम्नलिखित प्रकार से लाभदायक है। पहला है, यह व्यय को कम करती है। किसको? व्यय यानी खर्च को कम करती है। दूसरा बिंदु, उत्पादन क्षमता को बढ़ाती है। उन्नत किस्मों के कारण विषम परिस्थितियों में भी पर्याप्त उत्पादन होता है और पशुओं में अच्छी प्रजनन क्षमता का विकास होता है। अगला है, पशुपालन के क्या लाभ है? ये तो आप सब जानते होंगे। तो किसान खेती के साथ साथ दूध देने वाले पशु पालकर अतिरिक्त लाभ कमा सकता है। बैल बैल, भैंसा आदि पशुओं का इस्तेमाल बोझा ढोने और कृषि के अन्य कामों में किया जा सकता है। फिर जानवरों के गोबर से गोबर गैस और खाद बनाई जा सकती है, जो खेतों के लिए क्या है, अत्यंत ही उपयोगी है। तो ये क्या है, ये फसल उत्पादन के कुछ, सॉरी, पशुपालन के कुछ फायदे हैं। अगला, उत्पादन बढ़ाने के लिए कुक्कुट पालन, मत्स्य पालन और मधुमक्खी पालन में क्या समानता है वो हमें बतानी है। तो इन दोनों, इन तीनों में क्या समानता है देखें। उन्नत किस्मों का चुनाव करना चाहिए, चाहे वह कुक्कुट पालन हो, चाहे मत्स्य पालन हो या मधुमक्खी पालन। इसमें हम जिन कुक्कुट का अथवा मछलियों का अथवा मधुमक्खियों का उपयोग कर रहे हैं वो उन्नत किस्म की होनी चाहिए, ठीक है। दूसरा, उनकी रोग प्रतिरोधक क्षमता अधिक होनी चाहिए, यानी वो आसानी से बीमार ना होती हो। तीसरा, रोगों से बचने के उपाय होने चाहिए और पौष्टिक आहार इनके लिए उपलब्ध होना चाहिए।
और रहने का स्थान क्या होना चाहिए? स्वच्छ होना चाहिए। तो ये क्या थी? ये तीन, इन तीनों, चाहे वो कुक्कुट पालन हो, मत्स्य पालन हो या मधुमक्खी पालन, इनमें समानताएं थी। अगला है प्रग्रहण मत्स्यन, मैरीकल्चर तथा जल संवर्धन में क्या अंतर है? तो सबसे पहले हम बात करते हैं प्रग्रहण मत्स्यन की। तो प्रग्रहण मत्स्य का मतलब है प्राकृतिक स्रोतों जैसे नदी, झील, तालाबों, समुद्रों से मछली पकड़ना क्या कहलाता है? प्रग्रहण मत्स्यन कहलाता है। फिर मैरीकल्चर, तो समुद्री जीवों और समुद्री खरपतवार का समुद्री जल में संवर्धन मैरीकल्चर कहलाता है। फिर जल संवर्धन, तो मछली और अन्य जलीय भोजन का उत्पादन किसी स्रोत में करना जल संवर्धन कहलाता है। तो इस प्रकार ये तीनों एक तीनों क्या है, तीनों आपस में एक दूसरे से संबंधित है, लेकिन तीनों में कुछ न कुछ विभिन्नताएं पाई जाती है। तो इस प्रकार हमने अभ्यास के सभी प्रश्नों को सॉल्व कर लिया है। तो उम्मीद करता हूँ सारे प्रश्न आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। तो क्लास देखने के लिए आप सभी को धन्यवाद। अगर आपको क्लास अच्छी लगी है तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।